अब इस तीसरे चरण में हम इस लोड एलेडी को लोड वायर के साथ सोल्डर करेंगे देखते हैं ये काम कैसे किया जाता है इसके लिए आपको सोल्डरिंग आयरन एब हम सोल्डर वायर के आवशकता होगी यहाँ सोल्डर वायर एसी से कनेक्टेड है अब यहाँ पूरी तरह से गरम हो चुका है सोल्डरिंग करते वक्त आपको बड़ी सावधानी बरतनी होगी यह rod पुरी तरह से गरम होती है, आपको इसको छूना बिलकुल भी नहीं है अब हम soldering का कारे करते हैं इस load LED के उपर आप देखेंगे, plus और minus दो terminals है जहाँ पर plus लिखा हुआ है, इस terminal के उपर, यह जो load wire का लाल वाला wire है जो की plus होता है, इसको जोड़ा जाएगा और जहाँ पर negative terminal है, वहाँ पर इस काले wire को solder किया जाएगा आईए, अब हम सबसे पहले इस लाल वाले यानि की positive terminal वाले wire को इस load LED के positive terminal पर solder करते हैं सबसे पहले आप solder wire से थोड़ा सा solder इस rod के उपर लेंगे इस तरह आप एक wound जो है, solder wire की iron पर ले लें इस लाल वायर को इस positive terminal पर रखें एवाँ इसे solder करें इस प्रकार यह जुड़ चुका है वसी प्रकार इस दूसरे wire को इस terminal पर रखते हुए solder करें आप थोड़ा सा solder wire लें एक wound बहुत है solder है तूँ आप इसे इस तरह रखते हुए आप इसे इस तरह रखते हुए यह देखिए इस प्रकार यहाद दोनों wires प्लस और माइनस terminals पर solder हो चुके हैं इस बात का ध्यान रखें solder जो है चमकदार हो तथा मजबूती से किया गया हो देखिए आप इसे खींच कर जाच सकते हैं कि यहाद दोनों terminals बहुत मजबूती के साथ solder किये गये हैं इस प्रकार यहाद soldering वाला चरण पूर्ण होता है